Hi everyone, welcome back to my channel. तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपने IBPS PO pre में जो मेरा स्कोर आया था लास्ट ईयर जो मैंने दिया था एग्ज़ाम। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं IBPS PO का हमने फॉर्म फिल कर दिया है, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर मैं भी आप लोगों के साथ ये चीज़ शेयर कर दूँ लास्ट ईयर मेरे कितने मार्क्स थे। तो अगर मैं इंडिविजुअल सेक्शन की बात करूँ तो मुझे वो प्रॉपर याद नहीं है क्योंकि एक साल हो गया उस चीज़ को, इतना ध्यान नहीं है। बट हाँ, अगर मैं ओवरऑल कहूँ तो ओवरऑल मेरे जो अटैम्प्ट थे वो 55, 56 ऐसे ही कुछ थे। और जो IBPS PO का एग्ज़ाम था लास्ट ईयर, उसमें जो क्वांट सेक्शन था वो बहुत ही लेंदी था, टफ था, ठीक है। रीजनिंग तो जो थी वो अच्छी थी, आप देख सकते हो रीजनिंग में 23.75 मार्क्स हैं, तो मतलब ठीक ही थी। I think 24 attempt किए थे मैंने, प्रॉपर मुझे ध्यान आ नहीं रहा, लेकिन ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं हुए थे मेरे, बिल्कुल भी नहीं हुए थे। और जो इसकी इंग्लिश थी, इंग्लिश में मैंने नियर अबाउट 17 या फिर 18 अटैम्प्ट ऐसे ही किया था कुछ। और क्वांट में मेरे बहुत कम थे, क्वांट में मैंने I think proper ध्यान नहीं आ रहा मुझे, 15 16 ऐसे ही रहा होगा। बट मैंने जैसे आपको बताया कि ओवरऑल अटैम्प्ट मेरे कम थे, तो इससे आप थोड़ा आइडिया लगा लेना कि मतलब I think normalisation भी हुआ होगा थोड़ा बहुत, आ, शायद या तो मेरी इंग्लिश में एक्यूरेसी रही होगी तो मुझे इस वजह से 1.25 मार्क्स ज़्यादा मिल गए। और क्वांट में तो नहीं थी, क्वांट में इनफैक्ट मुझे लग रहा जहाँ तक तो इसमें मेरे लेस ही हुए हैं, हो सकता है एक आधा गलत रहा हो तो उस वजह से। बाकी अगर मैं एग्ज़ाम की बात करूँ तो लास्ट ईयर जो IBPS PO का जो एग्ज़ाम लेवल था वो उसका जो क्वांट सेक्शन था वो बहुत ही टफ था। इनफैक्ट मेरे तो क्या, मेरे जितने भी फ्रेंड्स थे किसी के भी क्वांट में उसमें ट्वेंटी से ऊपर नहीं गए थे। कोई बहुत ही जीनियस रहा होगा, बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जिसे कहते हैं ना, वो उसने जाके पच्चीस से ऊपर अटैम्प्ट किए होंगे। बाकी ऐसा कुछ भी अटैम्प्ट करने लायक तो बिल्कुल भी नहीं था। और मेरी आवाज़ थोड़ी सी दबी दबी आ रही होगी क्योंकि मुझे कोल्ड हो रहा है। तो ये आ, सीन था इस एग्ज़ाम का। और जैसे कि अब आने वाला है IBPS PO का भी बहुत जल्द मुझे लगता है एडमिट कार्ड ये लोग रिलीज़ कर देंगे नेक्स्ट मंथ के लास्ट वीकेंड में तो I think कर ही देना चाहिए क्योंकि एप्लीकेशन फॉर्म काफ़ी पहले आ गया था फिल करने के लिए। और कमेंट सेक्शन में बताना जिस जिसने last year IBPS PO दिया हो तो बताना आप लोगों का कितना स्कोर था। हालांकि मोस्टली स्टूडेंट्स को तो याद अब नहीं रहता कितने मार्क्स थे, बट फिर भी थोड़ा सा एक आइडिया हो जाता है कि पेपर कैसा था, I mean tough था लास्ट ईयर कैसा था। सबसे ईजी जो IBPS PO का जो एग्ज़ाम था ना वो था दो हज़ार उन्नीस में। और 2019 में मतलब मेरे आ, उसके पीओ में आए थे 63 मार्क्स, जो कि मतलब बहुत थे उस समय पे। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी थी, बट मेंस तो हुआ नहीं था तो उसके बारे में मैं क्या कहूँ। और हाँ, ये तो था प्री का, और मेंस का भी मैं स्कोर कार्ड शेयर करूँगी और एक वीडियो मैं स्पेशली आप लोगों के लिए मतलब लेकर आऊँगी कि किस तरीके से इंटरव्यू में मैं मेरे 78 मार्क्स थे, इनफैक्ट 78 प्लस ही रहे होंगे, और वो भी बिना किसी प्रिपरेशन के। मतलब मैंने कोई ऐसा मॉक इंटरव्यू नहीं दिया और किसी ने स्पेशली मतलब मैंने किसी कोचिंग सेंटर में जाकर जो इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाते हैं, जो प्रैक्टिस करवाते हैं, उन लोगों से ऐसी कोई प्रैक्टिस नहीं की। मैंने खुद से घर में मैं क्या-क्या करती थी प्रैक्टिस करने के लिए, तो वो सब मैं एक वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी। अगर आप लोग चाहते हो मैं उस पर वीडियो बनाऊँ तो मैं बना दूँगी, क्योंकि आई थिंक फ़र्स्ट अटैम्प्ट में इतने अच्छे मार्क्स लेकर आना तो बहुत, मतलब मेरे को इतनी उम्मीद नहीं थी। मुझे ये था कि बस मुझे आ, पता नहीं शायद 65 प्लस या फिर लेस देन 70 ऐसे ही मिलेंगे, बट मुझे काफ़ी अच्छे मार्क्स मिल गए थे। मेरी एक फ्रेंड है, उसका आरआरबी पीओ में सिलेक्शन हो गया है, तो उसने भी लास्ट ईयर इंटरव्यू दिया था, मेरे साथ ही थी वो, तो उसके जो मार्क्स थे वो सिक्सटीज़ में थी, तो वो भी काफ़ी शौक थी कि मतलब आ, उसका जो इंटरव्यू था ये थर्ड था, तो वो मुझसे कह रही थी कि मतलब तेरे को फर्स्ट अटैम्प्ट में इतने अच्छे मार्क्स कैसे मिल गए, मैं तो तीसरा अटैम्प्ट देकर आई, मेरे को तो सिक्सटीज़ में मिले। तो आई थिंक बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो वहाँ पर जो इंटरव्यूअर्स होते हैं वो ऑब्जर्व करते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमें मार्क्स मिलते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी। और आई थिंक एक स्टूडेंट ही स्टूडेंट को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता है, क्योंकि वो सारी चीज़ें हम वहाँ पर फेस करके आ रहे हैं, राइट। कोई टीचर आपको ऐसे एक एक पॉइंट नहीं बताएगा कि वहाँ पर ऐसा होता है वैसा होता है, तो मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी। और ट्रस्ट मी, जैसे ये इंटरव्यू की हवा लोगों ने फैलाई हुई है ना, इंटरव्यू ऐसा होता है, इंटरव्यू वैसा होता है, ऐसा कुछ नहीं होता। मैं आप लोगों को सब बताऊँगी। तो आई थिंक जो मैं बोल रही हूँ ये इस वीडियो से काफ़ी अलग जा रहा है, तो एनीवेज जो भी है, तो ये थे मेरे मार्क्स। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताना। और जिसने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है या फिर जो करना चाहता है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप लोग ज्वाइन कर लेना। और मेंस के लिए पढ़ना स्टार्ट कर दो, मैं फिर से कह रही हूँ क्योंकि अब बहुत कम टाइम है। और जो पहली बार जिसने ये वीडियो देखा है वो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ओके। और हाँ, इंग्लिश में आप लोग देख रहे होंगे मेरे मार्क्स कम हैं क्योंकि पीओ की इंग्लिश है यार, ये टफ तो होगी ना। और ये वैसे भी ये लास्ट ईयर का है, तो लास्ट ईयर मेरे इतने अच्छे मार्क्स नहीं आते थे। लेट्स सी इस ईयर कितने अच्छे आते हैं। और क्वांट तो आई थिंक पीओ में मैंने जितने भी एग्जाम दिया ना सबसे लेस इसी में है। बट एनीवेज, जो गया सो गया, अभी हम फ्यूचर मतलब जो आ रहा है सामने उसकी तरफ ध्यान देते हैं। तो चलो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye and take care.